So guys, आपको पता है गूगल असिस्टेंट आप जो है हे गूगल और होम बटन का यूज़ करके एक्सेस करते हो, लेकिन कैसा हो कि भैया गूगल असिस्टेंट ना चल के Gemini AI चले। मतलब गाइज आपके फ़ोन में आप ओके गूगल बोलो या हे गूगल बोलो, एक गूगल असिस्टेंट नहीं, एक बहुत बड़ा AI model बैठा है, है ना, एक बहुत बड़ा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आपको जवाब दे रहा है Gemini AI, जो गूगल का एक बहुत ही बड़ा पार्ट है, जिसके बारे में आपको मैंने बताया भी है। पहले गूगल बार्ड था, अभी Gemini AI हो गया, और अब आप गूगल असिस्टेंट से Gemini AI में स्विच कर सकते हो। ये पहले इंडिया में अवेलेबल नहीं था, बट अब पिक्सल के कुछ डिवाइसेस में ये मिल गया है। तो मेरा भी पिक्सल 7 Pro है दोस्तों, रेडमी वाला, तो उसमें भी ये फीचर आया है। जैसा कि बता मैंने कस्टम रोम डाली थी, आपको पता होगा तो ही, अगर मेरी वीडियो देखी होगी आपने तो ही पता होगा आपको, तो उसमें ये फीचर मिल गया है। सब फोन्स में ये धीरे धीरे मिल जाएगा, इसलिए exclusive video आप इसको कह सकते हो। तो video का एंड तक जरूर देखना भाई, बहुत बढ़िया TTS voice है, बहुत बढ़िया जवाब देता है, बहुत बढ़िया से काम करता है। वीडियो बस एंड तक देखना, इतना ही कहूंगा। और आज लाइक की कमी नहीं होनी चाहिए, बहुत ही स्पेशल वीडियो है, जल्दी से जल्दी लाइक करो। गूगल सबके फ़ोन में और आगे आने वाले समय में बिना इंटरनेट के भी आप इसका यूज़ कर सकते हो, तो लाइक की कमी नहीं होनी चाहिए, जल्दी से लाइक करो और सभी के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना, बहुत इंपॉर्टेंट है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही कमाल कमाल की वीडियोज़ यहाँ पर आती रहती हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जैसे आप इसमें स्विच करोगे आपका Gemini AI का एक ऐप भी दिखने लगेगा ऐप लिस्ट में। तो सबसे पहले इसकी सेटिंग कैसे करनी है वो हम जानते हैं। तो हम गूगल एप्लीकेशन ओपन करेंगे,
Google. Google. Labs icon.
यहाँ पर हम चलते हैं साइन इन एज वाले ऑप्शन में और यहाँ से हम सेटिंग्स में चलेंगे, settings for Google app,
Signed in. Accountant. Tap interests. Tap in your pro settings.
settings पे क्लिक करते हैं।
Google. Settings.
अब यहाँ पर आपको चलना है हे गूगल वाले ऑप्शन में,
Google Assist Voice. Google Assistant.
Google assistant पे क्लिक किया हमने।
Assistant set.
अब आगे आगे आप स्वाइप करेंगे,
Lock. Devices. All settings. Heading.
All settings की हेडिंग पे आप जैसे ही आओगे तो अब आगे आगे स्वाइप करना, आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा,
Search. Continue. Digital assistants from Google. Choose between Gemini and Google Assistant.
digital assistants from Google, choose between Gemini AI and Google. यहां पर आपका गूगल असिस्टेंट होगा, जल्दी से आके यहां पे स्विच करो Gemini AI में, उसके बाद कमाल देखना।
Google. More option. Choose your Gemini. Gemini, Google's experimental AI-powered assistant, can help you get creative inspiration and be more productive.
ठीक है, ये एक्सपेरिमेंटल AI है, अभी ये हम सेट करेंगे, अभी गूगल असिस्टेंट सेट है देखिए।
Google Assistant.
तो हम Gemini AI पे क्लिक करते हैं,
Gemini. Switch to Gemini. Cancel. Switch. Button.
Switch कर लेते हैं दोस्तों।
Gemini.
अब हमारा Gemini AI काम करना शुरू कर चुका है। यदि हम हे गूगल हमारा ऑन है तो हे गूगल बोलेंगे तो Gemini AI चालू होगा। होम बटन दबा के रखेंगे, कुल मिलाकर जहां जहां से आप असिस्टेंट एक्सेस करते रहे वो गूगल असिस्टेंट ना चल के Gemini AI चलेगा।
Google Assistant. Gemini.
इन कामों के लिए का इस्तेमाल करें।
Assistant.
ठीक है, इन कामों के लिए असिस्टेंट का इस्तेमाल करें। अब यहाँ पर Gemini का हमारे सामने पेज ओपन हुआ, पढ़ते हैं,
Assistant.
Routine का इस्तेमाल करने के लिए बातचीत का रियल टाइम में अनुवाद करें।
ये सब फीचर्स बता रहा है।
इन कामों के लिए पर स्विच करें।
Gemini.
पसंद के मुताबिक इमेज बनाने के लिए,
ये इमेज क्रिएशन में हेल्पफुल होगा, इवन आप इसको कोई भी इमेज भेज भी सकते हो, उसके बारे में जानकारी भी ले सकते हो,
ईमेल, पोस्ट वगैरह लिखने के लिए,
है ना। ये सब जो काम करता है, ईमेल पोस्ट वगैरह लिख सकते हो, है ना, कुछ भी सीख सकते हो,
आसानी से कुछ सीखने के लिए, अलार्म, टाइमर और रिमाइंडर सेट अप करने के लिए,
है ना। गूगल असिस्टेंट के सारे काम तो आप इस पर कर ही सकते हो और बाकी AI वाले काम भी कर सकते हो।
ऐसे ही कई अन्य कामों के लिए।
ठीक है,
अभी नहीं, स्विच करें।
स्विच करें पे क्लिक करेंगे।
Gemini.
को एक्सेस करने के लिए कुछ खास जानकारी देखें।
Heading.
ठीक है, जानकारी देखते हैं।
Gemini.
की मदद से आपके डिवाइस पर टास्क पूरे किए जा सकते हैं।
ओके,
ज्यादा दिखाएं। ऑप्ट इन करने पर ज्यादा दिखाएं पर की सेवा नहीं
Gemini. Gemini apps. Google. Gemini.
नहीं रहने दे, नहीं,
Gemini.
का इस्तेमाल करें।
इस पे आप क्लिक करेंगे।
Good morning.
Good morning, okay,
आपने
Paras Bhardwaj.
तो ये हमारा साइन इन दिखा रहा है। ठीक है, अब ये ऐप ओपन हो चुकी है इसकी। अभी मैं सारा बैक करके दिखाता हूँ आपको। Gemini AI की ऐप आ चुकी है,
Settings. Window home. Home.
Apps list open करेंगे,
Apps. WhatsApp camera. Chrome. Gemini.
ये देखिए,
FM radio. Gemini. Gmail has 3 notifications.
है ना। तो जी से इसकी Gemini AI की ऐप आ गई है जो पहले नहीं थी।
Gemini.
इस पर हम क्लिक करते Gemini AI open हो जाएगा।
Gemini. Paras Bhardwaj Bar.
तो ये हमारी आईडी दिखा रहा है। अब आगे आप इससे नॉर्मली चैट कर सकते हो, देखिए।
गुड मॉर्निंग। ज्वाइनिंग की तारीख आगे बढ़ाने के लिए HR को मेल लिख।
ठीक है, ये सब तो सजेशन आ रहे हैं। ऊपर जो है एडिट बॉक्स है आपका होम बटन के ऊपर, देखिए
माइक्रोफोन
Button.
ये माइक्रोफोन मिलता है आपको।
टाइप करें, बोलें या फोटो शेयर करें।
यहाँ पर या तो आप टाइप कर सकते हो या बोल सकते हो, फोटो भी शेयर कर सकते हो। फोटो कैसे शेयर करना है, इमेज पिकर बहुत ही एक्सेसिबल है यार, गूगल का प्रोडक्ट है, सोचो।
इमेज पिकर भेजें, बड़ा करें, बड़ा करें।
भेजें और यहाँ से भेज सकते हो और यहाँ से आप स्क्रीन बड़ी कर सकते हो, है ना। अब यहाँ पर जो कुछ सेटिंग्स आती है वो दिखा देता हूँ मैं। सबसे पहले मेन्यू में क्लिक करेंगे, इस पे वाले ऑप्शन पे खाता और सेटिंग।
आपने खाता, आपने प्रोफाइल फोटो बदलें।
तो बाय डिफॉल्ट हिंदी में होता है यार, इंडिया के लिए आ गया तो हिंदी में ही चल रहा है भाई, इंग्लिश में भी बात कर सकते हो, इससे अभी हम बातचीत करेंगे दोस्तों। ठीक है,
अपना खाता मैनेज करें।
Google. Gemini apps.
Extension, update,
extension वगैरह आप इसमें देख सकते हो, अपडेट है कि नहीं कोई वो देख सकते हो। एक्सटेंशन के ऊपर वीडियो बनेगी सेपरेट,
निजता सहायता हब,
है ना। प्राइवेसी सपोर्ट है, सेटिंग है।
सेटिंग, सुझाव, राय दें या शिकायत करें।
तो दोस्तों सेटिंग कुछ काम की है नहीं। अब हम बैक करके यहाँ से माइक्रोफोन चालू करते हैं। सेम तरीके से आप इसको एक्सेस कर सकते हो, चाहे आप जो है गूगल असिस्टेंट का यूज़ कर रहे हो, चाहे आप हे गूगल का यूज़ कर रहे हो, किसी का भी।
माइक्रोफोन,
Button.
चलिए दोस्तों, हम बातें ही करेंगे, इससे टाइपिंग नहीं करेंगे। आप मेरे लिए क्या क्या कर सकते हो, हो गया।
माइक्रोफोन।
अब ये जवाब देगा, ये ना मतलब बीप नहीं करेगा आपका वॉइस चालू करते वक्त, तो आपको माइक्रोफोन क्लिक करके बस बोलना शुरू कर देना है।
मैं आपके लिए क्या क्या कर सकता हूँ?
हाँ बता बता भैया।
भाषाओं का अनुवाद।
अरे वाह,
मैं 200 से अधिक भाषाओं में अनुवाद कर सकता हूँ।
बहुत बढ़िया, क्या आवाज़ है आपकी।
विभिन्न प्रकार की रचनात्मक सामग्री लिखना। मैं कविताएं, कहानियां, निबंध, पत्र, गाने, स्क्रिप्ट आदि लिख सकता हूँ।
ओके, अरे वाह, गाने लिख के बता यार।
आपके प्रश्नों का उत्तर जानकारीपूर्ण तरीके से देना। मैं आपके प्रश्नों का उत्तर व्यापक और सटीक रूप से देने के लिए अपने ज्ञान का उपयोग कर सकता हूँ। विभिन्न प्रकार के रचनात्मक पाठ प्रारूपों को उत्पन्न करना। मैं कोड, स्क्रिप्ट, संगीत के टुकड़े, ईमेल, पत्र आदि लिख सकता हूँ।
ओके, धन्यवाद,
आपके निर्देशों का पालन करना और आपके अनुरोधों को सोच समझकर पूरा करना। मैं आपकी बातों को ध्यान से सुनूंगा और आपके निर्देशों का पालन करने की पूरी कोशिश करूंगा।
शुक्रिया अदा आपका, धन्यवाद।
ध्यान दें, मैं अभी भी विकास के अधीन हूं और मैं अभी तक किसी भी डिवाइस पर कार्रवाई नहीं कर सकता, जैसे कि अलार्म सेट करना, टाइमर चालू करना या फोटो लेना।
ये सही है, ठीक है,
क्या आप मुझे बताना चाहेंगे कि आप आज क्या करना चाहते हैं?
नहीं बाद में बताएंगे, पहले हम बैक करेंगे। तो अभी इसने ये एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बोली है कि ये विकास के अधीन है, तो ये डेवलपिंग मोड में है, तो आप इससे ज़्यादा एक्सपेक्ट मत करना, लेकिन ये जवाब बहुत बढ़िया देता है। अभी हम होम स्क्रीन पर आ गए।
Sun. WhatsApp.
अब हम आपको इसको एज ए गूगल असिस्टेंट की तरह एक्सेस करके दिखाते हैं। हे गूगल तो हमारा चालू नहीं है, बट होम बटन के थ्रू हम दबा के रखते हैं और देखते हैं ये क्या जो है। हम गाना लिखवा दे दोस्तों इससे,
Home. Button.
एक फ़नी सा गाना लिखो मेरे लिए बढ़िया, जिसमें मेरी डस्टबिन से टक्कर लग गई है और मैं जो है रोज़ मार खाता हूँ।
एक आज आपको क्या करना।
दोस्तों अब देखते हैं दोस्तों क्या लिख के।
Gemini.
वापस जाएं।
Button.
तो जैसे आपने होम बटन पे दबा के रखा, ये चालू हो गया, आप कुछ भी बोल सकते हो। आप जैसे ही ये मेरा सर्च रिजल्ट मैंने, अरे वाह डस्टबिन, वाह,
डस्टबिन का टकराव। वर्स 1। सुबह उठा, चाय बनाई, नाश्ता करने बैठा था, अचानक से डस्टबिन आया और टकरा गया मुझसे जाकर।
ओह,
कोरस। हाय रे डस्टबिन, तूने क्या किया, मेरे दिन की शुरुआत बिगाड़ दी, अब तो सारा दिन रोऊंगा, मार खाऊंगा, हार खाऊंगा।
अरे वाह, अरे वाह, क्या गाना,
वर्स 2। डस्टबिन बोला, क्या हुआ दोस्त, क्यों इतना परेशान हो, मैं तो बस अपना काम कर रहा था, तुम ही टकरा गए हो मुझसे। कोरस। हाय रे डस्टबिन, तूने क्या किया, मेरे दिन की शुरुआत बिगाड़ दी, अब तो सारा दिन रोऊंगा, मार खाऊंगा, हार खाऊंगा।
हाय रे वाह, मजा आया ना दोस्तों।
ब्रिज। सोचा था सुबह अच्छी बीतेगी, लेकिन हो गया उल्टा, डस्टबिन ने कर दिया मेरा मूड खराब, अब तो दिन भर रहूंगा उदास। कोरस। हाय रे डस्टबिन, तूने क्या किया, मेरे दिन की शुरुआत बिगाड़ दी, अब तो सारा दिन रोऊंगा, मार खाऊंगा, हार खाऊंगा।
वाह यार, मेरे पास शब्द नहीं। हाय रे डस्टबिन, तूने ये क्या कर दिया। दोस्तों ये देखो कितना बढ़िया गाना बना रहा है। सारे दिन की शुरुआत बिगाड़ दी, अब तो रोऊंगा मार खाऊंगा। अब स्टार्टिंग कैसा था, सुबह मैं उठा, नाश्ता किया, चाय पी, सामने डस्टबिन आया टकराया। अरे वाह दोस्तों, क्या गाना बना दिया दोस्तों हमने वीडियो में। दोस्तों ये हमारी खुद की कॉम्पोजिशन है, लिरिक्स है दोस्तों Gemini AI के, और गाया है Paras भारद्वाज जी ने। तो यार ये Gemini AI जो है भाई हिंदी बहुत बढ़िया सपोर्ट कर रहा है यार, है ना। चैट जीपीटी से अगर आप हिंदी गाना बनवाने जाते हो ना, वो बिल्कुल अच्छा नहीं बनाता, लेकिन यार इसने क्या गाना बनाया है यार भैया।
Chorus.
हाय रेड टाइप करें।
ये आपको लिखा हुआ भी मिल रहा है, देखिए
Chorus.
हाय रे डस्टबिन, तूने क्या किया?
हाय रे डस्टबिन। तो कैसा लगा गाइज आपको ये इसका कमाल, Gemini AI का कमाल। Gemini AI अगर आपके फ़ोन में बाय डिफ़ॉल्ट आ गया तो आप जो है इससे बहुत कुछ करवा सकते हो। अभी हमने आपको कुछ भी करवा के नहीं दिखाया है। आप इसको इमेज पिकर जो था उसके द्वारा इमेज भेज भी सकते हो, फोटो भी लेकर अपनी जो है, अब वैसे ही व्यक्तिगत फोटो नहीं बताता है, बट अगर कोई हिस्टोरिकल फोटो है या कुछ भी तो उसके बारे में आप जानकारी ले सकते हो, ये आपको हेल्प कर देगा, है ना। और भी इसमें बहुत कुछ आप कर सकते हो, बस शर्त यह है कि आपको एआई से बातें करने आनी चाहिए। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना, अच्छी लगी तो लाइक कर देना, मेरे को तो मज़ा आ गया। और ये किसने एंड तक देखी वीडियो कमेंट करके बताना। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लो, ऐसी ही वीडियोस यहाँ पर आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग और पे से जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।